साथियों नमस्कार, हमारे चैनल रमन विधार्थी में आपका बहुत बहुत सागत है आज की वीडियो नाम लिखना सीखें नाम लिखना सीखें कि आज की इस वीडियो में हम लोग एन और ओ अक्षर से सुरू होने बाले लड़के और लड़कियों के हिंदी और अंग्रेजी में नाम लिखना सीखेंगे आप भी अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे सासा लिखिए तो आए शुरू करते हैं आज का पहला नाम है नभ नभ लिखेंगे न और भा नभ को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए बी एच नभ के बाद में अगला नाम है नमन नमन लिखेंगे न म और न नमन नमन को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए एन ए एन ए एन नमन के बाद में अगला नाम है हमारा नवल लिखेंगे न वा और ल नवल नवल को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए वी ए एल नवल के बाद में अगला नाम है नरेज नरेज लिखेंगे न रा में ए की मात्रा और श नरेज को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए आर ए एश एच नरेज के बाद में अगला नाम लिखेंगे हम लोग नवीन नवीन लिखेंगे न वा में बड़ी की मात्रा और न नवीन को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए वी डवल ए आन नवीन और कुछ लोग यहां पर डवल ए की जग़े आई ही लिखते हैं तीक है आप पहले से जैसे लिखते हों उसी तरह लिखें यदे आप अभी-अभी सीक रहे हैं तो डवल-ई लिखें ठीक है और नवीन के बाद में अगला नाम है नदीम न दा में बडी की मात्रा नदी और म ठीक नदीम को लिखेंगे गरेजी में अगला नाम है नरेंद्र नरेंद्र लिखेंगे न रा में एकी मात्रा अनुसार बिंदू दा में पदेंद्रा नरेंद्र को अंगरेजी में लिखेंगे के बाद में अगला नाम है नकुल का में छोटे उकी मात्रा और ला नकुल को अंगरेजी में लिखेंगे के बाद में अगला नाम है नरसी नरसी लिखेंगे को अंगरेजी में लिखेंगे अगला नाम है नरवीर नरवीर लिखेंगे नरवीर को अंगरेजी में लिखेंगे नरवीर के बाद में अगला नाम है नत राज नत राज लिखेंगे नरट रामे बढ़या की मात्रा और ज़ नत राज को अंगरेजी में लिखेंगे नत राज के बाद में अगला नाम है नवयोत ना औरवा नव जा में ओ की मात्रा जो और त नवयोत को अंगरेजी में लिखेंगे न ए वी नव जे ओ टी जोत नव जोत के बाद में अगला नाम लिखेंगे हम लोग अगले पेज पर आप भी पेज पर रट लिजिए और अगले पेज पर लिखेंगे नवल किशोर अगला नाम है नवल किशोर लिखेंगे नवा और ला नवल का में छोटी की मात्रा शामे, ओकी मात्रा और नवल किशोर को अंग्रेजी में लिखेंगे अगला नाम है नरोत्तम लिखेंगे न, रामे, ओकी मात्रा, ता के साथ आधाता और म, ता दुत रूप में रहेगा नरोत्तम को अंग्रेजी में लिखेंगे अन, ए, आर, ओ, डवल, टी, ए, ए, म नरोत्तम के बाद में अगला नाम लिखेंगे नरिंदर नरिंदर लिखेंगे न, रामे, छोटी की मात्रा, अनुसार बिंदू लिखेंगे चाहें तो आधा ना लिखेंगे ठीक है आर पहले लिखा जाएगा ये बाद में लिखा जाएगा ठीक है यादी दा के साथ रा है y いय यानिकि पूरा रा है तो डि ए पहले लिखा jáगा आर बाद में लिखा जाएगा फिरसे सुन लिजिए यदि पदेनरा है तो आर पहले लिखेंगे ए बाद में लिखेंगे यदि पूरा रा है तो ए पहले आर बाद में ठीक है नरिंदर और आगे लिखेंगे हम लोग नामदेव नामे बढ़्या की मात्रा और मा नाम दा में ए की मात्रा और वा नाम देव लिखेंगे N A M नाम D E V के बाद में नवे दिता नवे दिता लिखेंगे न वा में A की मात्रा दा में छोटी की मात्रा ता में बड़या की मात्रा नवे दिता लिखेंगे हम लोग के बाद में अगला नाम है नारायन नामें बढ़या की मात्रा रा में भी बढ़या की मात्रा या और नारायन को अंग्रेजी में लिखेंगे नारायन के बाद में अगला नाम लिखेंगे हम लोग निहारिका ना में चोटी की मात्रा हा में बढ़या की मात्रा और रा में भी चोटी की मात्रा और का में बढ़या की मात्रा शब्द बन गया हमारा निहारिका निहारिका को अंग्रेजी में लिखेंगे के बाद में अगला नम है नागार्जुन ना में बढ़्या की मात्रा गा में भी बढ़्या की मात्रा और जा में छोटे उकी मात्रा साथ मरेफ की मात्रा और ना नागार्जुन को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए जी ए आर नागार और जे यू एन नागार जुन के बाद में अगला नाम है नूर जहां नूर जहां लिखेंगे नामे बड़े उकी मात्रा और रा नूर जह हामे बड़े आकी मात्रा और चंदर गिंडू नूर जहां को अंग्रेजी में लिखेंगे न डवल ओ आर नूर जे ए ए एच ए ए एन नूर जहां के बाद में अगला नाम है नागेश्वर नामे बड़े की मात्रा गामे एकी मात्रा आधासा वारावर नागेश्वर को अंग्रेजी में लिखेंगे न ए जी ए ए ए ए एच डवल्यू ए आर नागेश्वर के बाद में अगला नाम लिखेंगे हमलों नन्ही देवी नन्ही देवी लिखेंगे ना आधाना हा में बड़ी की मात्रा अंशार बिंदु नन्ही और दा में एकी मात्रा देवा में बड़ी की मात्रा नन्ही देवी को अंग्रेजी में लिखेंगे ए ए ए ए ए एच आई न ननी देवी के बाद में अगला नाम है नारद। में गढ़्या की मातरा और दा नारद को अंग्रेजी में लिखेंगे, ं, डवल-ए, आर-ए, डी instrument, और अगला नाम हम लोग अगले पेस पर लिखेंगे आप अगला नाम लिखेंगे हम लोग नानक, नामे, बड़या की मात्रा और फिर ना, और का, नानक को अंग्रेजी में लिखेंगे, एन ए, एन ए, के, नानक के बाद में, नीलम, नीलम लिखेंगे, नामे, बड़ी की मात्रा, ला और मा, नीलम, नीलम को अंग्रेजी में लिखेंगे N, E, L, A नीलम के बाद में निखिल, निखिल लिखेंगे नामे चोटी की मात्रा और खा में भी चोटी की मात्रा और ला निखिल को अंग्रेजी में लिखेंगे N, I, K, H, I, L निखिल के बाद में अगला नाम है नूतन नूतन लिखेंगे नामें बड़े उकी मात्रा और ता और नूतन को अंगरेजी में लिखेंगे एन और नूतन एन यू टी ए एन अधिकांस इसी तरह हमने लिखा देखा है और कुछ लोग एन डबल ओ भी लिखते हैं ठीक है नूतन के बाद में अगला नाम है नितेश नामें छोटी की मात्रा और ता में एकी मात्रा और शा नितेश को अंगरेजी में लिखेंगे और अगला नाम है नूपूर नामे बड़े उकी मात्रा पामे छोटे उकी मात्रा और नूपूर को भी अंग्रेजी में लिखेंगे और इस तरह भी लिख सकते हैं आप और नूपूर के बाद में अगला नाम है नितिन नामे चूटी की मात्रा और ता में भी चूटी की मात्रा और नूपूर को अंग्रेजी में लिखेंगे नितिन के बाद में अगला नाम है निहाल नामे चूटी की मात्रा और हा में बड़ा की मात्रा और निहाल को अंग्रेजी में लिखेंगे निहाल के बाद में अगला नाम लिखेंगे निकिता नामे चूटी की मात्रा का में भी चूटी की मात्रा ता में बड़ा की मात्रा निकिता को अंग्रेजी में लिखेंगे निकिता के बाद में अगला नाम है नित्या नित्या लिखेंगे नामे चूटी की मात्रा अधाता या में बड़ा की मात्रा नित्या लिखेंगे नित्या के बाद में अगला नाम है निलेश निलेश लिखेंगे नामे बड़ी की मात्रा नि और लामे एकी मात्रा और श निलेश को अंग्रेजी में लिखेंगे और इस तरह भी लिख सकते है न आई ल ई एस एच निलेश निलेश हमने अधिकांस इस तरह लिखा देखा है आप चाहें तो किसी बत्रह से लिख सकते हैं और अगला नाम है नीलीमा नीलीमा लिखेंगे नामे बड़ी की मात्रा लामे छोटी की मात्रा मामे बड़या की मात्रा नीलीमा को अंग्रेजी में लिखेंगे एन डवल ई एल आई M.I. N.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I.R.I M-A-L-Nirmal के बाद में अगला नाम है निरमला नामे छोटी की मात्रा मामे रिफ की मात्रा लामे बढ़या की मात्रा निरमला को लिखेंगे N-I-R-Nirmal M-A-L-A-Nirmalा के बाद में अगला नाम है नंदलाल नंदलाल लिखेंगे ना में अनुसार बिंदू और दा नंद ला में बढ़ा की मातरा और ला नंदलाल को अंग्रेजी में लिखेंगे एन ए एन डी नंद एल एल नंदलाल के बाद में है नमिता न, मा में छोटी की मात्रा, ता में बढ़या की मात्रा, नमिता को लिखेंगे अंगरेजी में एन ए, एम आई, टी ए, नमिता के बाद में है, नंद किशोर, नंद किशोर लिखेंगे नामे अनुसार बिंदू और दव और आप चाहें तो यहाँ पर आधा ना लिख सकते हैं तो अनुसार बिंदू ना लिखें ठीक है नंद का में शोटी की मातरा शामे ओ की मातरा और नंद किशोर को अंग्रेजी में लिखेंगे NAND किशोर के बाद में अगला नाम है नंद किशोरी नामे अमसार बिंदू और दव नंद का में छोटी की मातरा शामे ओ की मातरा और रामे बड़ी की मातरा नाम हो गया नंद किशोरी नंद किशोरी को अंग्रेजी में लिखेंगे N-A-N-D-N-D-K-I-S-H-O-R-I नंद किशोरी के बाद में अगला नाम लिखेंगे हम लोग नंदन, नामे, अनसार बिंदू, नंद, द, और नदन, नंदन को अंग्रेजी में लिखेंगे N-A-N-AN-D-A-N-D-N, के बाद में है नीतू, नामे, बढ़ी की मातरा, तामे, बढ़ेव की मातरा, नीतू को अंग्रेजी में लिखेंगे N-E-E-T-U, नीतू, के बाद में अगला नाम है, नंदराम नंदराम लिखेंगे को अंग्रेजी में लिखेंगे के बाद में अगला नाम है नामे बड़ी की मात्रा नी और लामे बड़े उकी मात्रा नीलू लिखेंगे नामे बड़ी की मात्रा और ता में छोटी की मात्रा नीतिका लिखेंगे के बाद में अगला नाम है नादिरा नामे बड़ी की मात्रा और दा में छोटी की मात्रा नादिरा लिखेंगे अगला नाम हम लोग अगले पेज पर लिखेंगे आप भी पेज पर लिखेंगे और हमारे साथा लिखते रही है अगला नाम लिखेंगे हम लोग ओम अब हम ओ अक्सा से सुरूर होने बाद नाम लिखेंगे ओम लिखेंगे पहला नाम है ओम और अम ओम को अंग्रेजी में लिखेंगे ओ और एम ओम के बाद में है ओजस ओजस को अंग्रेजी में लिखेंगे ओजस के बाद में ओजस्वी ओजस्वी लिखेंगे ओजस्वी के बाद में अगला नाम है ओम कार ओम कार लिखेंगे ओम कार को अंग्रेजी में लिखेंगे ओम कार को यहां पर आप इस तरह भी लिख सकते हैं ओम कार के बाद में अगला नाम है ओम परकाश ओम ओम पामे पदेंदरा पर कामे बढ़ा की मात्रा और शह ओम परकाश अंग्रेजी में लिखेंगे ओम और मा ओम पी आर एपर के ए एस एच ओम परकाश के बाद में अगला नाम है ओमा ओमा लिखेंगे ओ और मा में बढ़ा की मात्रा ओमा को अंग्रेजी में लिखेंगे ओ एम ए ओमा के बाद में ओम बती लिखेंगे ओम बती ओ और मा ओम ओवा ता में बढ़ी की मात्रा ओम बती लिखेंगे O M O M V A T I O M Vati के बाद में O जश्विनी O जश्विनी लिखेंगे O जा आधासा और मापकरना यहाँ पर छोटी की मात्रा के लिए रखा किचेंगे वा में छोटी की मात्रा ना में बड़ी की मात्रा O जश्विनी लिखेंगे O जश्विनी के बाद में अगला नाम है ओश्विनी ओश्विनी लिखेंगे O श और मा में बड़ी की मात्रा ओश्विनी के बाद में अगला नाम है ओश्विनी के बाद में अगला नाम है ओश्विनी लिखेंगे ओश्विनी के बाद में अगला नाम है ओश्विनी लिखेंगे उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी लाइक कर देना हमारी इस वीडियो को और हमारे चैनल रमन विध्यारति को सब्सक्काइब भी कर लीजिए हमने अपने चैनल पर आपको बहुत तरल और बहुत यह वहारिक तरीके से हिंदी लिखना परना सिखाया है मिलें कि हमारी अगले वीडियो में तब्सक्राइब जये हिंदी जये हिंदी